Hello viewers, मंदिर में बनी सोने की दिवारों को कोई पर नाम नहीं करता, लेकिन पत्थर से बनी सीडियों पर सभी माथा टेकती हैं, इसलिए धन से नहीं, मन से अमीर बनियें, पर मातमा हमेशा आपके साथ है किताबों की एहमित अपनी जगहे जनाब, सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं सहस्ता ही सबसे बड़ी सब्वेता है, जो शिष्ट नहीं है, वह कभी विशिष्ट नहीं बन सकता है अनन्द इच्छाओं और उपलब साधनों में समझस्या होना ही जीवन की सफलता है फूल तो कितने अराम से रह लेते हैं कांटों के साथ भी, बस आदमी ही आदमी को चुपता है पैर में मोच और छोटी सोच इनसान को कभी आगे बढ़ने नहीं देती बिना सवार्थ के किसी का भला करके देखिए आपकी सारी उलजने प्रमात्मा सुलजा देगा वक्त भी लेता है करवटे कैसी कैसी इतनी तो उमर भी नहीं थी जितने हमने सबक सीख लिए सफलता का कोई रहस्या नहीं है यह त्यारी कड़ी मेहनत और सफलता से सीखने का ही परिनाम होती है उमर थका नहीं सकती ठोकरें गिरा नहीं सकती अगर जिद हो जीतने की तो परिस्थितियां भी हरा नहीं सकती जीवन में बुराई अवश्या हो सकती है मगर जीवन बुरा कदापी नहीं हो सकता जीवन एक अफसर है शेष्ट बनने का शेष्ट करने का शेष्ट पाने का जीवन वो फूल है जिसमें कांटे तो बहुत हैं मगर सुंद्रय की भी कोई कमी नहीं है जो आपको समझे भी और समझाए भी वो ही आपका है बाकी सब दुनियादारी है गुजरते दिनों का नहीं बलकि यादगार लमों का नाम है जिन्दगी हम जिनके जूट का मान रखकर मोन हो जाते हैं वो हमें मुरख समझ कर खुश हो जाते हैं इंसान मयूस इसलिए होता है क्योंकि वह प्रमात्मा को राजी करने की बजाए लोगों को राजी करने में लगा रहता है वह भूल जाता है कि रब राजी तो सब राजी मंदिर तक पहुंचना तन का काम है लेकिन इश्वर तक पहुंचना मन का काम है बंदगी और भ्रोसा सत्गुर पर इतना करो कि संकट हम पर हो और चिंता सत्गुर को हो वक्त का काम तो गुजर जाना ही है बुरा है तो सबर करो अच्छा है तो शुकर करो बदला लेने की खुशी एक बार होती है लेकिन माफ करने का गोरव सदा बना रहता है बच्चे आपकी शिक्षाओं से नहीं सीखते वे आपके आचरन से सीखते हैं जीवन में सब कुछ मिल सकता है किन्तु सब कुछ दे कर भी जीवन नहीं मिलता ब्रहमंड में सबसे तीवर गती प्रात्ना की है हिर्दय से मुख तक पहुँचने से पहले ये बगवान तक पहुँचाती है किसी की भूल पर नराज होने से पहले अपनी दस भूलों को भी गिन लो वो कब और किन परस्थितियों में हुई थी जब तक तुम दूसरों को प्रभावित करना चाहते हो समझो एहकार में हो उस रास्ते पर मत चलो जिस पर डर तुमें ले जाए बलकि उस रास्ते पर चलो जिस पर खुशी ले जाए किसी को छोटी बात पर भी अगर रोना आता है तो यकीन मानिये वो मासुम और साफ दिल का है शुब चिंतक सडकों पर लगे सुन्दर लैंप की तरह होते हैं वे हमारी यात्रा की दूरी को तो कम नहीं कर सकते लेकिन हमारे पत को रोशन और यात्रा को असान करते हैं जीवन में सारे द्रवाजे बंध हो सकते हैं लेकिन भगवान का द्रवाजा हमेशा खुला रहता है मनुश्य को अपने लक्षय में काम्याग होने के लिए खुद पर विश्वाश होना बहुत जुरूरी है राहत भी अपनों से मिलती है चाहत भी अपनों से मिलती है अपनों से कभी रूटना नहीं क्योंकि मुस्कुराहट भी अपनों से मिलती है छोटी सी जिन्दगी है हसकर जीओ क्योंकि लोटकर यादे आती हैं वक्त नहीं वक्त दो तरह का होता है एक आपके हक में एक आपके खिलाफ जिस दिन हक में हो गरूर मत करना और जिस दिन खिलाफ हो थोड़ा सा सबर जरूर करना रख भरोसा खुद पर क्यों ढूंडता है फरिश्टे पंचियों के पास कहा होते हैं नक्षे फिर भी ढूंड लेते हैं रास्ते